नमस्कार, मैं हूं मनमोहित और आप देख रहे हैं PRESSVARTA EK NAZAR की खास रिपोर्ट। एक विधायक की सैलरी क्या होती है और एक पार्षद की सैलरी क्या होती है, विधायक की शहर के विकास में क्या भूमिका होती है और पार्षद की भी क्या भूमिका होती है, इन तमाम सवालों के लिए आज मैं मौजूद हूँ वार्ड नंबर छः में और मेरे साथ मौजूद हैं गोपी सैनी जी, जो वार्ड नंबर छः के पार्षद प्रतिनिधि हैं। उनसे चर्चा करेंगे ताकि इसके बारे में विस्तार से जानकारी ले पाएँ कि एक विधायक की शहर के विकास में क्या भूमिका होती है, क्योंकि आमतौर पर जब भी कोई जल भराव की स्थिति होती है या कोई भी समस्या होती है तो आमतौर पर पार्षद भी कोसे जाते हैं और विधायक भी कोसे जाते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं इस सवाल लोगों के मन में रहता है कि अगर विधायक है तो विधायक की भूमिका आखिरकार है क्या और एक पार्षद है उसकी भी भूमिका क्या है, और दोनों की सैलरी के कंपैरिजन करें तो दोनों की सैलरी क्या रहेगी और तमाम जो कार्य हैं उनको लेकर चर्चा करेंगे। तो मेरे साथ वार्ड नंबर छः के पार्षद हैं गोपी सैनी जी, उनसे बातचीत करते हैं और विस्तार से इसके बारे में चर्चा करेंगे।
नमस्कार। सबसे पहले तो मनमोहित जी आपका नमस्कार करता हूँ, क्योंकि आज आपने बहुत बढ़िया क्वेश्चन किया कि शहर के लोगों को विधायक से क्या उम्मीद रहती है, शहर के लोगों को पार्षद से क्या उम्मीद रहती है। देखो, शहर के लोगों को एक उम्मीद ये रहती है जो जब वर्षा के दिन होते हैं, बरसात के दिन होते हैं, कि शहर के अंदर जल भराव ना हो। तो सबसे पहले भूमिका होती है वो विधायक जी की कि मेरा जो सिरसा शहर है वहाँ किसी तरीके से कोई भी समस्या उत्पन्न ना हो। आज कहीं ना कहीं कोई भी विधायक आज से पहले जितने भी बने, लेकिन किसी ने भी इस समस्या के बारे में नहीं जाना। और हर आदमी को उम्मीद होती है अब पार्षद संभाले। पार्षद किस किस एरिए को संभालेगा? पार्षद अपने एरिए को संभालता है तो जल भराव वहाँ पर भी होता है, जो कि समस्या हर जगह से उत्पन्न होती है, चाहे वो पब्लिक का हेल्थ का कार्य हो, चाहे वो नगर परिषद का कार्य हो।
नहीं, फिर विधायक का आखिरकार काम होता बेसिकली क्या है कि
आज बारिश हो रही है, क्या पार्षद का काम है वहाँ खड़ा होना? सबसे बड़ी कमी तो वहाँ विधायक की है। उसने वहाँ जल भराव हुआ है, वहाँ कोई ऐसा एक मिड पॉइंट झरना बनाना चाहिए था या बोरवेल वहाँ होना चाहिए। अभी ये अभी पाइपों का जो काम चल रहा है, अमृत योजना के तहत काम चल रहा है, शायद यदि ये कामयाब हो गया तो सिरसा के अंदर ऐसी जल भराव की सिस्टम भी नहीं रहेगा। जल भराव अब पूरी तरह समाप्त हो जाएगा, सिरसा में नहीं रहेगा। लेकिन कहीं ना कहीं अभी हाँ नगर परिषद के अंदर भी थोड़ी बहुत कमी है कि सारी जगह हमें बोरवेल कर देना चाहिए। जहाँ जहाँ मिड पॉइंट हमें लगता है, जैसे नोरिया बाज़ार है, सूरतगढ़िया बाज़ार है, वहाँ वहाँ यदि हम बोरवेल करेंगे तो पानी का जल स्तर भी एक तो ज़मीन में जाएगा और जल स्तर ऑटोमेटिक ऊपर आ जाएगा।
पार्षद की सैलरी की मैं बात करूँ, विधायक की सैलरी की बात करूँ, तो कंपैरिजन करें तो किसकी कितनी सैलरी है और क्या रहेगा?
पार्षद की तो सैलरी नाम मात्र ही होती है कि वो पब्लिक की सेवा में लग जाती है पिचहत्तर सौ रुपये, और एक विधायक की डेढ़ लाख के करीब होती है, जो कि लोगों को उम्मीद सबसे ज़्यादा पार्षद से रहती है, क्योंकि जब सीवरेज की समस्या आती है तो लोग पार्षद के पास जाते हैं। आपने देखा होगा एक आधार कार्ड का कॉलम है, आधार कार्ड के कॉलम के अंदर साफ दिखाए M C M P M L A. यदि आप अपना आधार कार्ड की वेरिफिकेशन करवानी है, आपने एड्रेस चेंज कराना है, एमसी आपको जानता नहीं है, अब आप एमएलए के पास जाओगे, एमएलए भी आपको नहीं जानता तो आप किसके पास जाओगे? एमपी के पास भी नहीं जा सकते। इन तीनों के सिवा यदि आप तीनों को ही नहीं जानते तो आपकी वेरिफिकेशन कोई नहीं कर पाएगा। और एमसी एमसी की एक मजबूरी होती है कि उसकी वेरिफिकेशन करना कि उसको आपका वोट चाहिए, और एमएलए को इसकी कोई मजबूरी नहीं होती। इसलिए एमएलए की सबसे ज़्यादा जो तनख्वाह है वो डेढ़ लाख से अबव है। उसे टीए भी मिलता है, डीए भी मिलता है, हर हर तरीके का फंड भी मिलता है।
तो एमएलए का काम शहर में बेसिकली है क्या?
एमएलए का काम पब्लिक के बीच में रहना, उनकी समस्या को सुनना, जो जिस तरह की सड़कें बन रही है, जिस तरह गलियां बन बनाई जा रही है, और यहाँ उद्योग लगवाना, एम्स जैसे हॉस्पिटल को यहाँ लेके आना, वो एमएलए एमएलए हमारे सिरसा शहर की समस्या को विधानसभा में रखता है। और वो किसके थ्रू रखता है? यहाँ वार्ड पार्षद जो भी नुमाइंदे चुने जाते हैं उनके जो समस्या को कलेक्शन करके विधानसभा में रखने का काम करता है।
तो फिर क्या वजह क्या मानते हैं कि हर जगह एमएलए अवेलेबल नहीं मिलता? चाहे आप सिरसा की बात करें, लोकसभा की बात करें, सांसद है, सांसद भी दिखाई नहीं देती है। एमएलए की बात करें, गोपाल कांडा है, गोपाल कांडा भी दिखाई नहीं देते हैं, जबकि पार्षद हर जगह दिखाई देता है। आप क्या वजह मानते हैं कि एमएलए क्यों अवेलेबल नहीं होता?
एमएलए अभी तो शायद मुझे लगता है अभी हमारे सिरसा शहर के जो विधायक हैं अभी तो स्थिति उनकी सही लग रही है, क्योंकि अब जिस तरह से उनके जो भाई है अनुज है श्री गोविंद कांडा जी, जिस तरह से अभी अग्रसेन कॉलोनी का आपने देखा, अग्रसेन कॉलोनी में उन्होंने डोर टू डोर देखा, डोर टू डोर गए, वहाँ के लोगों की समस्या को पता किया, एक पार्क के अंदर सुबह सुबह गए, वहाँ पे लोगों की समस्या को जाना। अब ऐसा लग रहा है सिरसा के अंदर विधायक की उपस्थिति हो हो रही है और सांसद नहीं दिखाई दे रही कहीं पे भी।
क्या वजह मानते हैं सांसद का दिखाई ना देना?
सांसद का दिखाई ना देना कहीं ना कहीं किसान आंदोलन है, किसानों का जो ये तीन काले कानून बनाए हैं उसी के वही वजह है।
वही वजह। तो बिल्कुल ये गोपी सैनी जी थे हमारे साथ, जिनसे हमने विशेष बातचीत की है कि एक शहर के अंदर विधायक की भूमिका क्या होती है, पार्षद की भूमिका क्या होती है और विधायक की सैलरी कितनी है। हालांकि गोपाल कांडा की सैलरी इन्होंने करीब डेढ़ लाख रुपए बताए हैं, जबकि पार्षद की सैलरी जो है पचहत्तर सौ के आसपास ही होती है। और जो पार्षद है अपनी पूरी की पूरी तनख्वाह है जो जनहित के कार्यों में खर्च कर देता है, वार्ड की सेवा में खर्च कर देते हैं। तो आप इस खबर को अधिक से अधिक शेयर जरूर कर दीजिएगा और कमेंट कर अपनी राय जरूर दीजिएगा कि आप इस पूरे मामले के बारे में क्या सोचते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।